इंडिया की सबसे महंगी फिल्म kalki 2898AD, जिस मूवी के ऊपर prabhas का कमबैक और इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का इमेज पूरे दुनिया भर के आगे प्राउडली लिया जा सके, वो सब कुछ बस इस एक मूवी के ऊपर डिपेंडेड था। और जब ये मूवी दुनिया भर में रिलीज हुई, मूवी का content, story line, VFX, CGI, visual ने पूरे इंडिया के साथ साथ दुनिया भर के लोगों का दिल ही जीत लिया। और मूवी ने इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा बेंचमार्क सेट कर दिया जो कि बड़े बड़े मेकर्स और डायरेक्टर भी उसे तोड़ने के लिए दस बार सोचेंगे। मूवी तो सबको पसंद आ रही थी, लेकिन उसके साथ ही साथ मूवी का कलेक्शन कई सारे बड़े बड़े रिकॉर्ड को चकनाचूर कर रहा था। लेकिन जैसे कि आपको पता ही है कि जब भी कोई अच्छा काम होता है, कोई ना कोई उस काम को बिगाड़ने के लिए, उसकी बुराई करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। और ऐसा ही कुछ भाई मूवी इंडस्ट्री के साथ होता ही आ रहा था। और उन लोगों को बोला जाता है क्रिटिक्स, जो कि हर एक मूवी को रिव्यू करते हैं, उनके बारे में ओपिनियन देते हैं और उस ओपिनियन को सुनने के बाद ही लोग जाते हैं मूवी को थिएटर में देखने। और ऐसे ही कुछ क्रिटिक्स ने Kalki मूवी के बारे में भी बोला है। सो बिना कोई टाइम वेस्ट के मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ। कुछ ऐसे क्रिटिक्स हैं जो कि Kalki मूवी रिलीज होने से पहले उसकी बुराई कर रहे थे और जब मूवी रिलीज भी हो गए उस मूवी को सिर्फ 2.2 स्टार ही दिया गया था उन क्रिटिक्स के तरफ से। और जब इस मूवी का कलेक्शन बहुत सारे बड़े बड़े रिकॉर्ड्स को तोड़ रहा था तो भाई उन क्रिटिक्स का बोलना यह है कि ये सब कलेक्शन फेक है, Kalki मूवी के मेकर्स ने कलेक्शन के साथ बहुत ही बड़ा स्कैम किया है। और ऐसा स्टेटमेंट और ऐसा टेक बाय क्रिटिक्स ने बहुत सारी मूवीज के साथ भी किया है आज तक इंडियन cinema में। लेकिन कोई भी डायरेक्टर, कोई भी मेकर्स, कोई भी प्रोड्यूसर उनके ऊपर आवाज नहीं उठा रहा था। लेकिन Kalki मूवी के मेकर्स ने इस मुद्दे के ऊपर आवाज उठाने के बारे में सोचा और उन्होंने कुछ ऐसा सोचा है, ऐसा कर दिया है कि भाई उन क्रिटिक्स के पैरों के नीचे से जमीन ही खिसक जाएगी। ऐसा कुछ भाई Kalki के मेकर्स ने और प्रोड्यूसर ने कर दिया है। जिन तीन क्रिटिक्स ने भाई Kalki मूवी के बारे में नेगेटिविटी फैलाई, उनके कलेक्शन को फेक बताया, उनकी मूवी को फेक बताया और स्कैम का धब्बा भी उनके ऊपर लगाया, उन क्रिटिक्स के ऊपर Kalki के मेकर्स ने पूरा का पूरा केस फाइल कर दिया है। सीरियसली भाई केस फाइल भाई ये भाई एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है, ये एक बहुत ही बड़ा स्टेप है भाई इंडियन cinema में। आज तक किसी मेकर्स ने, किसी प्रोड्यूसर ने या फिर किसी एक्टर ने भी क्रिटिक्स लोगों के ऊपर इतना ज्यादा हार्श रिएक्शन कभी भी नहीं लिया है। लेकिन Kalki के मेकर्स का तारीफ करना पड़ेगा कि भाई वो सब इस मुद्दे के ऊपर खड़े हो रहे हैं और उन्होंने अपने केस फाइल पे ये मेंशन किया है कि भाई अगर आप बोल रहे हो कि भाई हमारा मूवी का कलेक्शन फेक है, मूवी के कलेक्शन पे हम स्कैम कर रहे हैं, तो चलो भाई हम मान लेते हैं कि भाई हमने स्कैम किया, अभी हम लोगों ने आपके ऊपर केस किया, तो भाई अभी आप लोग अपना रिपोर्ट दिखाओ, अपना सोर्स दिखाओ कि भाई आपको कहां से लग रहा है कि हमारा कलेक्शन फेक है, हमने कुछ स्कैम किया है कलेक्शन में। आप बोल रहे हो ना कि भाई हमारा कलेक्शन और ट्रेड का कलेक्शन बहुत ही ज्यादा डिफरेंस दिखा रहा है, तो भाई आप दिखाओ आपका सोर्स कौन है, आपको कहां से ये सब इंफॉर्मेशन मिल रहा है, आप सब कुछ हमें दिखाओ कोर्ट पे। अगर आपका वैल्यूएशन मैच कर गया, आपका सोर्स भी मैच हो गया, तो भाई हम अपना गलती मानेंगे पब्लिकली। लेकिन अगर आपने अपना सोर्स नहीं दिखाया, आपका कलेक्शन मैच नहीं हुआ, तो भाई आपको 25 करोड़ देना पड़ेगा हमें। सीरियसली भाई देख रहे हो 25 करोड़ का केस फाइल किया है भाई Kalki के मेकर्स ने उन क्रिटिक्स के ऊपर। और ऐसा नहीं कि भाई तीनों क्रिटिक्स को बस 25 करोड़ ही देना है, हर एक क्रिटिक्स को, मतलब तीन क्रिटिक्स है ना, एक एक क्रिटिक्स को भाई 25 करोड़ देना पड़ेगा। मजा आ गया भाई इस केस फाइल को पढ़ने में। ऐसा एक्चुअली होना भी चाहिए यार। देखो यार मूवी सबको पसंद आई, हाँ मैं मानता हूँ कि मूवी किसी किसी को पसंद नहीं भी आएगी, लेकिन मूवी का जो कलेक्शन निकल के आ रहा है उसे भी आप फेक बोलोगे। चलो मान भी लेते हैं कि आप लोगों ने फेक बोला, Kalki मूवी ने हजार करोड़ नहीं कमाया है अभी तक, लेकिन भाई अभी इस मूवी का कलेक्शन तो 1100 करोड़ या 1200 करोड़ तक पहुंचने वाला है। अभी भी आपको विश्वास नहीं हो रहा है कि भाई Kalki मूवी ने हजार करोड़ कमा लिया होगा। इससे साफ जाहिर होता है कि भाई आप लोग Kalki मूवी को और prabhas को टारगेट कर रहे हो, आप उनके हेटर्स हो। सो ये जो आप गेम खेल रहे हो ना भाई, ये नेगेटिविटी फैलाने का भाई क्रिटिक्स आप लोग बंद करो। और अगर आपको 25 करोड़ देने से बचना है तो भाई सीधा जाओ मेकर्स के पैरों में गिड़गिड़ा के माफी मांगो, नहीं तो भाई आपका घर बाग बिक जाएगा, लेकिन आप लोग 25 करोड़ नहीं दे पाओगे मेकर्स को। जाओ भाई जाओ, सीधा माफी मांग लो। मेकर्स इतने भी खराब नहीं कि भाई आपसे 25 करोड़ ले। अगर आप लोगों ने अपना गलती मान लिया तो भाई वो अपना केस विड्रॉ कर लेंगे, आप लोग बच जाओगे यार, कंकाल होने से बच जाओगे। इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा। जाओ डायरेक्ट सोशल मीडिया पे जाओ या फिर उनको मिलने जाओ, उनको माफी मांगना ही पड़ेगा आपको। तो यार पब्लिक, आप लोगों का इस मामले में क्या ख्याल है? मेकर्स ने जो किया क्रिटिक्स के साथ वो सही है या फिर मेकर्स को इतना हार्श भी नहीं होना चाहिए था? आपका इस मैटर को लेके, इस केस फाइल को लेके क्या ओपिनियन है, वो सब कुछ आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बता सकते हो। और आगे भी इस केस फाइल से रिलेटेड मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। अगर आप लोग वो अपडेट मिस नहीं करना चाहते तो यार वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो आप कभी भी मिस ना कर सको। तो यार मिलते हैं आप लोगों से अपने next interesting and amazing video पे, तब तक बने रहिए हमारे साथ EB Explained में।